असलाम अलेकों रह्मत ल्लाहिव बरकातों जी दोस्तों कैसे उमीद करता हूं कि सब दोस्ट ठीक ठाक होंगे खेरियत से होंगे जी दोस्तों जैसा कि आपको पता है हमने मस्जद के फ्रंट यानि मस्जद के दरवाजे का काम शुरू किया है और इस पे आर्च लगाई है त इसके फोरेंगा आए तो आपको मस्जद का भी नधरा करवाते हैं और जो इसका दर्वादा जिस पर हम डार्ट लगा रहे हैं वो भी पता रहे हैं तो जी दोस्तों अभी आज हमने कालब शूरू किया है कालब किया है उसके बाद उपर जो इसकी डार्ट आर्च जिसे और की आर्च लोकी डार्ट भी बोलते हैं मिस्त्रियों की जबान में तो जी दोस्तों आप देख सकते हैं हमने ये काम किया है इसके पर आर्च लगाई है तो आर्च आप देख सकते हैं ये इसकी आर्च का जो आपको बताएंगे आर्च की परकार कैसे लगाई हुए है तो जी द किये हैं टोटल प्रमेश करके उसके बाद इन्शाला जो इसका टोटल प्रमेश करके इसके तीन हिस्से तीन हिस्से की हुए हैं तीन हिस्सों में से दो हिस्से उसके ऊपर टेपर हैं सीधे और जो एक हिस्सा इसकी गुलाई का है संटर में डागा बांदेंगे संटर में अगर इसका 45 इंच होता है तो इसका 15 इंच तीसरा हिस्सा उसकी गुलाई होती है और दो हिस्से जो इसकी उपर टेपर होता है तो यह आज हमने इसकी उपर वाली इसकी की है तो इसके इलावा जो है वह हमने आज कुछ आर्च लगाई है कुछ हमारी आज रहेगी काल इन्शाला हम लगाएंगे आप लोगों को भी जरूर बताएंगे जो हम काम करेंगे इन्शाला देली की अपडेट मिलती रहेगी जी कि अभी मैं मस्जल की तरफ जाता हूं और आप लोगों को मस्जद का नजाड़ा भी कर्वाता हो या मस्जद की तरफ जा रहा हूं । यह अंदर डेरा है देरे के अंदर MSKD का यह द्रोजा अंदर उला और मेंद द्रवाजा ये डिया आप देख सकते हैं कि मेंद रवाजा है ये जी दोस्तो ये मस्ज़द है और यह टैंकी लगीए है पर फानी का हलाता है धेरे का नजारा आप को कुरबाते है तो जी दोस्तों अमूद करता हici वीडियो आप लोगों को पसान्दा को पास्מש हूँ जी दोस्तों जो चैनल पर नए सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइगन के बटन को दुबाएं ताके हमारी टेली की वीडियो अब तक बरवक्त पहुंचती रहें जी दोस्तों दुआ में याद रखेगा अब अपने दोस्त कामरान को यह दो दीजिएगा अलाहां के बाहुंच